नमस्कार आज अपने उत्तल लेंज की फोकस दूरी ग्याद करते हैं अपने पास यह के धांचा है और यह दो अलग-अलग अवक्रता के उत्तल लेंज से इनके अपने फोकस दूरी ग्याद करें अपन जानते हैं कि जब भी उत्तल लेंज में परकास की किर्णों को डाला जाता है तो उत्तल लेंज परकास की किर्णों को एक जगह केंद्रित कर देता है अपन परकास और यह इदर परदा है इनके बीच में उत्तल लेंज को रखके उन परकास की किर्णों को केंद्रित करे कि फोकस दूरी की जब अपन बात करते हैं तो फोकस दूरी को अपन परिबासित करते हैं समय के बताते हैं कि धुरू है और फोकस बिंदू के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं आज अपन निकालते हैं सबसे पहले अपन यह एक लेंस लेते हैं और इसकी फोकस दूरी याद करते हैं यह अपने पास एक स्टेंड इसमें अपने इस लेंज को लगा दिया अब इस जो पट्टी है इस पट्टीका पे अपने लेंज को आगे पीछे करते हैं और देखते हैं किस समय जो परकास की किर्णे हैं वो एक बिंदूवत केंद्रित होती हैं अपन देख रह किवनों का जो बिन्दुव हो फेल रहा है तो अपन देखते हैं जहां बिन्दूवत हो गया वहीं पे अपने रोप देते हैं यह देखँ यहहां पर आके जो परकास की dalनेने है भी बिन्दूवत हो जाती है अि नता जो उत्तर लेंज से उसने परकास की क्योंनों को एक जगह केंद्री ते कर दिया अब अपन परदे और इस लेंज के बीच की दूरी को देख लेए यह अपने पास स्केल लगा हुए इस स्केल से अपन देख लेते हैं कि पर्दे और लेंज के बीच 6 cm की दूरी है तो इस उत्तर लेंज की फोकस दूरी 6 cm हो जाएगी इसी परकार अपन एक लेंज हो लेते हैं यह दूसरा लेंज लेते हैं और इसकी भी अपन फोकस दूरी याते करते हैं इस लेंज को भी अपने इस्टेंड पर लगाया और इससे अपन इसकी फोकस दूरी यात करते हैं अपस्टेंड पर लेंज को आगी पीछे करते हैं और देखते हैं कहां पर यहां पर परकास की केर्णें बिल्कुल बिंदूवत केंद्रित होती हैं इससे आगे या इससे पीछे ले जाने पर परकास की जो बिंदूवत रूप है वो भिखर जाता है इस दूरी पर लेपन माप लेते हैं और देखते हैं किस दूरी पर यह देखा अब अपन परदे और लेंस के वीच की दूरी को माप लेते हैं जो बीस पॉइंट पाँच सेंटीमेटर है अर्थार इस लेंस की फोकस दूरी बीस पॉइंट पाँच सेंटीमेटर है इस परकार अपन उत्तर लेंस की फोकस बिंदू प्राप्त करके फोकस दूरी कहाते कर सकते हैं धन्यवाद